थे।
कमर्शियल गाड़ी चलाते थे, माल ढोने वाला जो है कि गाड़ी आप चलाते थे।
कमर्शियल।
क्या परेशानी हुआ था सर जब उस समय गाड़ी आप चला रहे थे तो?
पुलिस तो मान लो अगर दिन में जाते हम तो पुलिस पकड़ लेता था।
मतलब परेशान तो करता ही होगा, कुछ तो देना ही पड़ता होगा।
हाँ वैसे तो दस बीस पचास जहाँ भी हाँ जैसे हाजीपुर पुल पर है तो वहाँ पचास देते थे।
मतलब बांटते हुए चल जाते थे। जी। और ये भी पुलिस वाला जो देख रहे होंगे गार्ड साहब जो देख रहे होंगे बिहार पुलिस के जवान, उन लोगों का भी कहना रहता है कि यही सब में जो है कि फटा हुआ नोट भी आप लोग दे देते थे कई कई बार।
हाँ सर दे देते थे।
जी।
गाड़ी लेकर के हम मतलब नीचे भी कूद गए थे। हर प्रतिदिन मतलब एक बार लगता है कि अभी तो मर ही जाती।
जी। नमस्कार, मेरा नाम सोनू नाज है और फिर से हम आ गए हैं एक ड्राइवर वाली स्टोरी लेके नालंदा जिला से। और आज आपको देने वाले हैं फिर जानकारी कि बकरी पालन में कैसे कैसे आदमी जो है कि जुड़ रहे हैं, निराशा हाथ लग रहा है अपने ज़िंदगी में, फिर भी अपने उज्जवल भविष्य के लिए बकरी पालन में आना चाह रहे हैं और रोज़गार स्टार्ट करना चाह रहे हैं। जैसे ही कहानी लेकर हम आए हैं नालंदा जिला में और यहाँ देखेंगे कि किस स्तर से छोटे से पूंजी से एक प्रयास इन्होंने किया है बकरी पालन से कि आगे कैसे बढ़ा जाए। क्या नाम हुआ सर आपका?
वीरेंद्र पासवान सर।
जी वीरेंद्र जी, आप क्या करते थे पहले?
जी ड्राइवरी करते थे।
ड्राइवरी तो हम समझ गए, कौन सा गाड़ी चला रहे थे?
पिकअप चलाते थे, बोलेरो पिकअप, भुस्सा कुट्टी नेवारी लेकर के जाते थे।
जी, कमर्शियल गाड़ी चलाते थे, माल ढोने वाला जो है कि गाड़ी आप चलाते थे।
कमर्शियल। जी जी।
तो आ, भूसा भी जो है कि जानवरों का एक अहम मुद्दा है, कहीं मिल नहीं पाता है, कहीं इतना मिल पाता है कि लोग सड़ा देते हैं, खिला नहीं पाते हैं।
जी।
तो आप जो है कि जानवरों के लिए चारा कहाँ कहाँ लेके जाते थे?
जी दल सिंह सराय लेकर के जाते थे चारा।
हाँ, उधर आ, जी।
दल सिंह सराय भी लेके जाते थे, महुआ भी लेकर के जाते थे और पटना में भी लेकर के जाते थे।
जी। जी।
और इधर बगल में मोकामा पड़ता है, सरमेरा मोकामा, वहाँ भी लेकर के जाते थे।
क्या परेशानी हुआ था सर जब उस समय गाड़ी आप चला रहे थे तो?
सर कभी कभी वही होता था कि मान ले जाए गाड़ी चलाते चलाते रोज़ रात में ही नाइट ड्यूटी ही करना पड़ता था।
दिन में काहे नहीं चला पाते थे?
दिन में वो चलता नहीं सर भूसा गाड़ी, क्योंकि हाइट वाला गाड़ी होता है ना।
ओवरलोडेड गाड़ी, पुलिस कभी नहीं देखता था आप लोगों को?
जी। जी नहीं, पुलिस तो मान लो अगर दिन में जाते हम तो पुलिस पकड़ लेता था, लेकिन रात में जाने से पुलिस परेशान उतना नहीं करता था।
जी। मतलब परेशान तो करता ही होगा, कुछ तो देना ही पड़ता होगा।
हाँ वैसे तो दस बीस पचास जहाँ भी हाँ बांटते हुए मतलब एगो इतना सा जगह रहता था, उसमें पैसा सारा चेंज करवा करके और रखते थे।
मतलब बांटते हुए चल जाते थे। जी। जी। तो मतलब जैसे हमको ये जानकारी दीजिए, हमारे दर्शक भी अगर देख रहे होंगे तो जानना चाह रहे होंगे कि जो आप पैसा एगो रेक में रख देते थे तो आप कैसे पहचान पाते थे कि अगला सिपाही दस वाला है कि बीस वाला है?
सर रोज़ आना जाना होता था तो इसीलिए पहचान जाते थे कि यहाँ पर बीस लगेगा, यहाँ पर पचास लगेगा।
जी।
जैसे हाजीपुर पुल पर है तो वहाँ पचास देते थे। हाजीपुर पुल से जीरो माइल है हाजीपुर पुल से पहले जी पटना, तो वहाँ भी पचास देते थे।
पटना, हाँ।
उससे पहले जो भी मान लिया जाए सिप मिलते थे सिपाही, हाँ, तो उनको बीस बीस कर कर के देते थे।
होमगार्ड वाले। जी।
और बाकी हाजीपुर पार जब करते थे तो उधर भी बीस बीस ही देते थे।
जी, और ये भी पुलिस वाला जो अ, देख रहे होंगे गार्ड साहब अ, जो देख रहे होंगे अ, बिहार पुलिस के जवान, उन लोगों का भी कहना रहता है कि यही सब में जो है कि फटा हुआ नोट भी आप लोग दे देते थे कई कई बार।
हाँ सर, दे देते थे।
जी, तो ये भी जो है कि जानकारी हमको मिला है। अ, तो आप अ, रात में गाड़ी चलाते थे, परेशानी आपको होता था।
जी बहुत।
कभी ऐसा नहीं ना हुआ कि ओवर ज़्यादा परेशानी हो गया हो या दुर्घटनाग्रस्त हो गया हो, किसी को लग गया हो आपके गाड़ी से?
परेश नहीं सर, मेरे गाड़ी से तो नहीं लगा, लेकिन गाड़ी लेकर के हम मतलब नीचे भी कूद गए थे, लेकिन पलटी मारते मारते और वहाँ पे फिर जब कूदने के बाद ज़मीन बराबर था तो इसलिए गाड़ी संभल गया मेरा, और संभल गया तो फिर आराम से इधर से निकाले।
जी। जी। जो है कि आपका जान बच पाया।
हाँ, कई बार मतलब ऐसा होता है ड्राइवरी लाइन में, एक बार नहीं कहिए तो हर प्रतिदिन मतलब एक बार लगता है कि अभी तो मर ही जाते हैं, लेकिन फिर ऊपर वाला है बचाने वाला।
जी। जी। अब जो ब- ड्राइवरी सीखना चाह रहे हैं वो डर ना जाइएगा, ये सब रात वाली कहानी है और अक्सर भोर के समय में ऐसा होना आम बात होता है, या जो लोग एसी में चलते हैं।
हाँ।
अब बकरी पालन जो हम देख रहे हैं सर, कैसे मन में विचार आया कि हम जो है कि गाड़ी छोड़ के अ, अ, बकरी पालन करें?
जी। सर इसलिए मान लिया जाए हम सोचे कि जैसे ड्राइवरी करके भी किसी के अंडर में रह करके मान लिया जाए दस हज़ार या पंद्रह हज़ार कमाएंगे तो उसमें दो चार हज़ार खा भी जाते हैं, क्योंकि लाइन होटल में खाना पड़ता है। और पारिवारिक मान लिया जाए पढ़ाई लिखाई बाल बच्चा का जो है, और हम तो ऐसे दारू शराब पीते नहीं, कुछ भी सिगरेट गुटखा ये सब कोई मतलब नहीं है, हम सिर्फ खैनी ही खाते जो कि पाँच रुपया में दो दिन तीन दिन भी चलता है। तो हम इसीलिए मान लिया जाए उसको उधर लगा कि दस बारह हज़ार रुपया कमाएंगे खा पी करके, तो दस बारह हज़ार से क्या चीज़ होगा, क्योंकि मेरा तीन तीन गो लड़का है, एगो लड़की है, तो उसको शादी ब्याह सब चीज़ मान लिया जाए।
शादी ब्याह से पहले अभी पढ़ाई लिखाई करवा रहे हैं?
हाँ वही ना, पढ़ाई लिखाई करवा रहे हैं, इसलिए बकरी पालन किए तो बच्चा लोग भी, हमारा परिवार लोग भी साथ देता है कि ये घर के काम करती है टोटल।
जी।
और मेरा बच्चा है जो है एक जाता है सुबह नौ बजे साढ़े आठ बजे यहाँ से निकलता है, साइकिल यही साइकिल है और यही साइकिल जाता राहुल पढ़ने के लिए।
जी। और ये मतलब बिहार सरकार का योजना वाला साइकिल है?
नहीं सर, ये हमारा अपना जी, यही साइकिल हम पटना में ड्यूटी जब करते थे, गाड़ी चलाते थे, तो वहाँ भी प्राइवेट गाड़ी चलाए हैं और कमर्शियल भी चलाए हैं, जो टैक्सी वाला जो गाड़ी होता है वो भी किया, आठ साल वही चलाए हैं।
आपका अपना योजना का था? जी। जी। जी।
फिर उसके बाद इधर मान लिया जाए पिकअप, बोलेरो पिकअप में आए हैं, हाफ डला गाड़ी में।
बकरी पालन का कैसे आप सोचे कि कहाँ से द- दिमाग में आया कि बकरी पालन करें? कौन बताने वाले लोग थे?
वही सर, आ, आप लोग का ड्यूटी अथी मतलब वीडियो बनता था तो वही वीडियो देखते थे, और सुधीर सर का वीडियो देखे हैं कई बार।
जैसा कि आप लोग जानते हैं कि सुधीर सर किसानों के शुभचिंतक, पहले अ, जहानाबाद में अ, अपना जो है कि अ, ट्रेनिंग अ, चलाते थे, लेकिन अ, जो है कि किसान के परेशानी के मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने पटना में ट्रेनिंग सेंटर अब ले आए हैं।
और महीने के दो बार, हर एक महीने में दो बार पटना के बीच शहर में ट्रेनिंग का जो है कि व्यवस्था की है ताकि किसान हमारे आसानी से पहुंच सकें और जो है कि देश के बहुत जैसे राज्यों से महीने में लोग आते हैं और ट्रेनिंग लेके जाते हैं। आपको जब ये स्टार्ट किए तो मन में कभी विचार नहीं आया कि हम कहीं से ट्रेनिंग ले लें?
नहीं सर, हम ये सोचे कि जैसे गांव के लोग मान लिया जाए पालते हैं बकरी तो उसी तरीका से हम भी मान लिया जाए पाल लेंगे।
जी। जी।
और प्लस में जैसे सर्दी खोखी खांसी बुखार जो भी होता है बकरी लोग का, तो इसके लिए मान लिया जाए वहाँ पे दुकान है रहोई बाज़ार, तो वहीं से दवा उवा ला करके भी रखे हैं हम।
जी। जी।
और सुधीर सर का जो वीडियो है तो उन्हीं के सहारे पे चलते हैं, कैसे खिलाना है, कितना साफ भूसा देना है उसको, ज़्यादा गंदा रहेगा तो मतलब बकरी बीमार पड़ जाएगा, तो यही सब देख देख करके मान लिया जाए।
जी। मतलब कॉपी पेस्ट से अभी चल रहा है, लेकिन कभी कदाल ये भी परेशानी होता है, लोग कमेंट के माध्यम से ये भी बताते हैं कि सुधीर सर जो है कि फ़ोन नहीं उठाते हैं, जवाब नहीं देते हैं।
जी।
तो एक आदमी है, अब जान थोड़ी ना देंगे, मैसेज देंगे, मैसेज के जवाब देंगे, वो भी जो है कायदे से मैसेज पूछा जाए तो सभी लोगों को जवाब देंगे। आपको जवाब दे देते हैं समय पे ना?
जी, हम तो फ़ोन किए सर को तो हमको बोले सर कि ठीक है, आपके पास दस दिन के बाद हम उधर आने वाले हैं तो आपसे मिलेंगे और कुछ आपको बकरी के बारे में मान लिया समझाएंगे कि कैसे उसको खिलाना है, कैसे दवा बीरो करना है, कुछ कुछ अपना लिख करके रखना, हम उसको बता देंगे दवा के लिए कैसे कैसे देना।
जी। और आपके जानकारी के लिए बता दें कि इनका जो तरीका है उस तरीके को अगर आप अपनाएंगे तो आसानी से जो है कि बकरी पालन आप डेवलप कर सकते हैं, उसमें नुकसान कम होने का संभावना रहता है। अभी कितना बकरी रखे हैं सर?
अभी सर अठारह मेरे यहाँ पे है, मेरे घर पे, और सात गो बटैया लगा दिए हैं बगल में जो पाठी है।
जी। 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 बटैया मीन्स मतलब उसको पार्टनर पे भी कह सकते हैं, लेकिन पार्टनर में ये होता है कि आपको साथ में मेहनत करना पड़ता है। बटैया में जो लोग नहीं समझ पा रहे होंगे बटैया को तो किसी के यहाँ दे दिया जाता है और जब उसका बच्चा निकलता है तो आधा आधा दोनों लोग बांट लेंगे और जो बकरी जो रहेगी, जो मदर गॉट रहेगी, वो इन्हीं का रहेगी सब दिन, यही ना कहना चाह रहे हैं?
जी जी जी।
जी।
और जो बच्चा अगर दो बच्चा दिया तो मान लीजिए एक बच्चा उनका होगा और एक बच्चा मेरा होगा, बकरी मेरा रह जाएगा।
जी। जी।
अगर एक बच्चा हुआ तो उसमें दाम लगेगा।
दाम लेगा, जिसको पसंद है वो ले लेगा।
जी हाँ, अगर तीन हज़ार दाम लगा तो।
तो ये एक आसान तरीका है, हम पहले भी वीडियो में बता चुके हैं कि बिना पूंजी के भी बकरी पालन किया जा सकता है बटैया लेकर।
जी।
अभी यहाँ पे कितना है?
यहाँ पे अट्ठारह है सर।
अठारह है और सात वहाँ पे है।
जी।
बच्चे कितने हैं इसके?
बच्चे तो अभी दो बकरी बच्चा दिया है तो एक बचे एक बकरी तीन बच्चा दिया है, एक बकरी एक बच्चा दिया है।
जी। जी।
जी।
देसी है सारा?
जी, सब देसी है, यहीं अगल बगल गांव के हैं बकरी।
जी। आ, ये, जो है कि अभी अठारह जो बकरी आपके पास है, इसको आ, खरीदने में कितना तक खर्च आ गया होगा?
करीब करीब टोटल खरीदे हैं तो इक्यासी हज़ार रुपया लगा है सर।
जी। इक्यासी हजार में जो है कि अठारह और सेड पच्चीस, इक्यासी हजार में पच्चीस देसी ब्लैक बंगाल।
जी नहीं, पच्चीस। जी। जी।
यहाँ की लोकल बकरी है।
जी।
और शेड के निर्माण के बारे में आप देख सक रहे होंगे पीछे जो हमारा ये तारपोलिन का जो है कि तिरपाल है, जो कभी अपने भूसे को बरसात में छिपाने के लिए काम करते होंगे।
जी जी।
जी, उसको घेर दिए हैं।
नहीं सर, वो वाला घर पे जो है वो मान लीजिए उस पर करकट नहीं था तो इसलिए भूसा उसा देने के लिए, रखने के लिए उसमें सारा इसका सामान रखते हैं। और इधर जो है करकट इधर भी नहीं था तो करकट मंगवाए हैं तीन पीस दस दस फीट वाला। और बांस है, चाली है सब, रात में चाली पे, अभी ठंडा का दिन है तो चाली पे सब बैठती हैं।
कितना बकरी और शेड वगैरह में खर्च कर दिए होंगे?
बक मान लीजिए कि वही नब्बे इक्यानवे हज़ार।
मतलब एक लाख रुपया से आप आसानी से बकरी पालन स्टार्ट कर सकते हैं।
जी।
और देसी बकरियों से, अन्य बकरियों का अभी हम बात नहीं करेंगे, काहे कि हम बिहार में हैं और नस्ल कोई ख़राब नहीं है, बस जगह जो है कि अपना अपना चुनाव करना होता है। अभी जो आप बकरी आ, का रूटीन क्या होता है सर आपका, जो है कि सुबह में जब उठते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं आप?
सबसे पहले जो बकरी मान लीजिए जहाँ पे आप बांधते हैं बाहर में।
बांधते मतलब जहाँ पे जो है कि इनका ठहराव है बकरियों का।
जी तो वहाँ पे जा कर के झाड़ू उड़ू मार देते हैं, फिर उसके बाद बकरी को, सारा बकरी को निकाल देते हैं वहाँ पे।
जी। जी।
और उसके बाद उसको खाने के लिए मसूरी का भूसा और मसूरी का जो डस्ट होता है वो वाला छिलका, दाल वाला जो छिलका होता है वो वाला, और उसके बाद गेहूं का जो चोकर होता है वही मिला करके और देते हैं बकरी को खाने के लिए।
जी। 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 और जो है कि बार बार जो है कि ये होता है कि हम लोग का वीडियो के माध्यम से सभी जागरूक किसान जो लोग हैं कि टीकाकरण लगातार करवा रहे हैं अपने मर्जी से, जो जागरूक हो चुके हैं। बहुत लोगों को सुधीर सर के माध्यम से या बिहार स्टोरी के वीडियो के माध्यम से भी जागरूक करने का मौका हमको बार बार मिलता है। तो हम यही पूछना चाहेंगे कि टीकाकरण का अभी का यहाँ पे व्यवस्था चला सर?
अभी तो सर ये सब कुछ भी नहीं करवाए हैं टीकाकरण, अभी तो मात्र पंद्रह दिन से स्टार्ट किए हैं।
जी।
तो वही दवा बीरो जो बोले कि रहुई बाज़ार है मेरा, वहीं से लाते हैं। और मान लीजिए एक बकरी का पाठी जो है वहाँ पे, वही पाठी को लैट्रिन होने लगा था पूरा पतला, तो उसी को दिए थे तो ठीक हो गया।
जी। ठीक हो गया।
जी।
लेकिन जो है आप सभी भाइयों को हम बता दें कि आ, बिना अनुभव के जो है कि आ, कोई काम नहीं करिएगा। आप एक चीज़ देखते होंगे जब गाड़ी चलाते हैं और इतने दिनों से चला रहे हैं तो आप बार बार बोर्ड पे देखते होंगे कि सावधानी ही बचाव है, लिखा हुआ रहता है।
जी। जी।
तो वैसा ही जो है कि आ, आ, बकरी पालन से पहले उसके क्या क्या सावधानी है, कैसे उसको आसानी से पाला जा सके।
जी।
काहे कि कभी कदाल ये होता है कि नॉलेज के कमी के कारण कि आ, कोई अच्छा काम भी आप कर रहे होते तो तरीके से नहीं कर पाते हैं और उसी में जो है कि नुकसान होने का संभावना हो जाता है।
जी सर।
जी, तो अब हम जानना चाहेंगे सर कि ये चराई पे कितने बजे से कितने बजे करवाते हैं इसको?
चराई पे सुबह सर साढ़े आठ या नौ बजे तक मान लीजिए यहाँ से निकाल देते हैं, फिर उधर से साढ़े बारह या एक बजे वापस लेकर के चले आते हैं।
जी।
और फिर उसके बाद थोड़ा देर आराम करता है और फिर तीन बजे यहाँ से चराई पे लेकर के जाते हैं।
फिर कितने टाइम तक?
फिर वही साढ़े पाँच जब तक मतलब सूरज अस्त हो जाता है तब तक।
मतलब छः घंटा आप ड्यूटी टाइम इसमें दे रहे हैं बकरी को चराने में, और बाकी एक घंटा और मतलब आठ घंटा का आपका ड्यूटी है।
जी। जी।
और आप अभी और क्या करते हैं, इसके अलावा क्या काम कर रहे हैं?
इसके अलावा वही गाड़ी चलाते थे और बस यही कर रहे हैं गाड़ी छोड़ कर के।
अभी तत्कालीन अभी नहीं चला रहे हैं कुछ भी, बैठ गए हैं इसी के भरोसे।
जी। नहीं, अभी नहीं चला। जी। हाँ।
तो आप सभी नए भाइयों से मेरा कहना ये भी रहेगा कि एकदम से एकदम अगर छोटे स्तर पे स्टार्ट कर रहे हैं तो एकदम से बकरी पालन की तरफ मूव ना करें, धीरे धीरे जो है कि आप पैटर्न को बदलें और तब जब देख लें कि हमको आमद उतना आ सकता है, क्योंकि इनके पास जो है जो मैन पावर है, घर वाले लोग भी इनके सहयोग में हैं। इन पे जो है कि बहुत लो कॉस्ट में पाला जाता है। नब्बे परसेंट तक जो बचत वाली कहानी हम पहले भी बता चुके हैं वो यहाँ पे होता है, क्योंकि इनकी सारी बकरियाँ जो है कि चराई पे रहती है। आगे का क्या सोच है सर कि बकरी के बारे में कि फर्म को कैसे डेवलप करेंगे, घर ही में शिफ्ट रखेंगे कि आगे कुछ और विस्तार से आ, करेंगे?
नहीं सर, अगर इससे मान लिया जाए जब कमाई होने लगेगा तो हमारा अगल बगल में खेत है इधर रोड पे ही, तो वहीं पे मान लिया जाए फार्म खोलेंगे।
जी। जी। और ये आप जो कहे बहुत अच्छा लगा हमको जानकर कि आपने बोला कि इसी का कमाई जो है कि इसी में लगाएंगे।
जी।
कई लोग ऐसे होते हैं कि दस लाख का सेट बनवा देते हैं और दस बकरी डाल देते हैं और दस चैनलों पे वीडियो डलवा देते हैं। अब पता चलता है कि कई लोगों का फर्म जो है कि बंद होने के कगार पे पहुंच जाता है तुरंत। तो वैसा काम नहीं करना है। और जो भी दर्शक भाई देख रहे हैं शांति से जो है कि इस बिज़नेस में आए, समझदारी के साथ आए। काहे कि ये जो आप देख रहे हैं बकरी, अगर बिहार भर में, झारखंड भर में अगर कोई मटन का पूर्ति करता है तो देसी बकरियों से होता है, चराई वाली बकरियों से होता है। काहे कि अभी किसान जो है कि उतना जागरूक नहीं हुए हैं, बकरी पालन में आगे नहीं आए हैं कि उनके रिक्वायरमेंट को जो है कि पूरा कर सके। तो आप जो देख रहे हैं ये आ, आ, मटन का जो है कि सबसे आसानी से उपलब्ध होने वाला ब्लैक बंगाल की कहानी देख रहे थे। और इसी के साथ आ, आ, कीमती समय को जो है कि हम आप लोगों को बचाते बचाते हुए मिलते हैं नए जगह पे, नए स्टोरी के साथ, नए फर्म पे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।